Hello guys, a very very good morning to all of you. Uh, welcome back. So आज के इस शॉर्ट वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं IFSCA से रिलेटेड चीज़ों के बारे में, ठीक है। सो बेसिकली, uh, इस पर्टिकुलर सेशन से आपको कुछ चीज़ें जो जिनके ऊपर क्लियरिटी मिलेगा, IFSC होता क्या है and what is IFSCA authority and, uh, IBUs आपका जो भी IFSC banking units होते हैं उनसे रिलेटेड जो गाइडलाइंस हैं एंड, uh, IFSC centre के अंदर जो FPI से रिलेटेड रिलैक्सेशंस हैं उन सब के ऊपर हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो सेशन की शुरुआत करते हैं हम लोग IFSC से रिलेटेड, uh, जो बेसिक इंट्रोडक्शन है उसके ऊपर, ठीक है। अगर हम लोग बात करें IFSC का, तो इंडिया का जो पहला IFSC है जो कि स्टेब्लिश किया गया गिफ्ट सिटी गांधीनगर गुजरात के अंदर, ठीक है। आप में से बहुत सारे बैंकर्स जिनके खुद के ब्रांचेज वहां पे होंगे, ठीक है, तो जिनको हम लोग IBU के नाम से जानते हैं। ये एक ऐसा सेंटर बनाया गया जहां पे कहीं ना कहीं, अ, जो, अ, जितने भी मार्केट रेगुलेटर्स हैं, ठीक है, तो उनका एक काइंड ऑफ कॉम्बिनेशन जिस एक एक्ट पास किया गया IFSCA के नाम से, ठीक है, तो जिससे कहीं ना कहीं जो इंडियन इकोनॉमी है उसको काफी आसानी से rest of the world economies के साथ कनेक्ट किया जा सके, ठीक है, जिससे जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं वो आपका और ज्यादा इंक्रीज हो, ठीक है। तो इन सभी मोटिव के साथ इसको आपका स्टेब्लिश किया गया, ठीक है। सो गिफ्ट सिटी गांधीनगर गुजरात, जहां पे हम लोगों का पहला IFSC centre आपका, एंड एक IFSC city के अंदर आपका सिर्फ एक ही IBU का ब्रांच हो सकता है, और उस ब्रांच को ओपन करने के लिए पेरेंट बैंक के संबंध में क्या गाइडलाइंस हैं या क्या-क्या चीजों को फॉलो करना होता है उसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। So, uh, as the dynamic nature of business in the IFSCs uh, require a high degree of inter-regulatory coordination within the, uh, financial sector. The IFSCA has been established as a unified regulator with a holistic vision in order to, uh, promote ease of doing business in IFSC and provide a world-class regulatory environment. तो जैसे यूनिफाइड रेगुलेटर का मतलब यहाँ पे क्या है, ठीक है। सो अभी जैसे, अ, बैंकिंग सेक्टर के लिए RBI है, या फिर इंश्योरेंस के लिए एडा है, या कैपिटल मार्केट के लिए सेबी है, पेंशन के लिए आपका P F R, अ, PFRDA है, तो ऐसे अलग-अलग रेगुलेटर हैं। तो अगर सपोज that कोई, अ, इंटरनेशनल इन्वेस्टर आपका, ठीक है, इन इंश्योरेंस सेक्टर में आपका इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, तो उसके लिए पहले ना जो रूट था वो काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स था, तो उसको कहीं ना कहीं काफी ज्यादा ईज बनाने के लिए और जो गाइडलाइंस वो इंटरनेशनल लेवल पर आपका सेट करने के लिए हमने एक यूनिफाइड रेगुलेटर आपका बनाया, that is called IFSCA, ठीक है, एक सेपरेट एक्ट आपका पास किया, ठीक है। तो जिसकी कुछ सर्टेन गाइडलाइंस हैं, उन गाइडलाइंस को अगर आप फुलफिल करते हैं so you can start your business और you can make your investment in Indian companies, वो किसी भी फील्ड से रिलेटेड आपका होती हो, ठीक है। सो, um, The main objective of IFSCA is to develop strong global connect and focus on need of the Indian economy, as well as to serve as an international financial platform for the entire region and the global economy as a whole. तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, जैसे मैंने आपको इन्वेस्टमेंट प्रोस्पेक्ट आपका बताया, ठीक है। तो जैसे सपोज that कोई दूसरी कंट्री का बैंक अगर उसको इंडिया में या ऐसे जो भी इन्वेस्टमेंट्स है उनको फैसिलिटेट करना है तो they can also establish their IBU at IFSC, ठीक है। तो जो बेसिक गाइडलाइंस है उनका पालन करते हुए वो अपना खुद का सेटअप भी वहाँ पे लगा सकते हैं। एंड उनकी कंट्री के जो इन्वेस्टमेंट है या अदर कंट्रीज के जो इन्वेस्टमेंट है उनको वो कहीं ना कहीं आपका फैसिलिटेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के डेट में बैंकिंग एंड फाइनेंस से रिलेटेड सारी सर्विसेज आपका आईएफएससी सेंटर के अंदर आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो जैसे एक लिस्ट आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, अगर हम लोग इसकी बात करें, ठीक है, सो आईएफएससी बिजनेस एक्टिविटीज, क्या क्या बिजनेस एक्टिविटीज यहाँ पे होती है, बैंकिंग, जैसे Indian bank and foreign bank, ठीक है, both they can have their branches at IFSC centre, ठीक है। कैपिटल मार्केट जिसमें stock exchange, clearing corporation, depository, depository participants and brokers, insurance, Indian and foreign insurer, reinsurer and Indian and foreign intermediaries, ठीक है। Emerging business segments like global in-house centre, international bullion exchange, aircraft leasing and finance, global fintech services. Asset management, so we have alternative investment funds, we have portfolio managers, we have investment advisor, wealth management, custodial services and mutual funds. Other financial institutions like finance companies, global uh, corporate treasury center, international trade finance services platform. Professional services, so we have asset management, uh, support services, uh, legal and compliance services, accounting and auditing services, consultancy services, trustship services. तो these are the facilities और एक्टिविटीज, ठीक है। तो ये सारी एक्टिविटीज जो आपको आईएफएससी सेंटर के अंदर आपका देखने के लिए मिलेंगे, जो ऑलमोस्ट वर्ल्ड फाइनेंस के अंदर आपका जितनी सारी एक्टिविटीज होती हैं उन सबको आपका कवर करती है, ठीक है। इसमें अगर हम लोग बात करें की एनेबलर्स फॉर आईबीयूज, अब आईबीयूज जैसे बैंकिंग के रेफरेंस में अगर हम लोग देखते हैं, ठीक है, तो जैसे suppose that you are working with SBI, अगर एसबीआई का खुद का आईबीयू के अंदर अपना खुद का ब्रांच होता है, ठीक है, आईएफएससी के अंदर खुद का ब्रांच होता है, so that branch is generally known as IBU, ठीक है, और वो एक फॉरेन ब्रांच की तरह आपका ट्रीट होगा, ठीक है, because वहां पे सारी जो ट्रांजेक्शन्स होंगी या सारी एक्टिविटीज होंगे वो किसमें होंगे, फॉरेन करेंसी के अंदर आपका देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें अगर हम लोग बात करें जैसे Competitive tax regime, we have compliance with prudential direction and instructions issued by home regulator unless otherwise specified by the authority. ठीक है, जैसे जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि एसबीआई ने अपना आईबीयू सेटअप किया, so most of guidelines are generally जैसे आपका जो आरबीआई के गाइडलाइंस हैं टुवर्ड द ओवरसीज ब्रांचेस वो सब होंगे। कुछ एरियाज आपका जहां पे आईएफएससी के गाइडलाइंस हैं तो you have to follow those particular guidelines. अब जैसे suppose that there is a bank from US जिसने अपना आईबीयू सेटअप किया, तो जो यूएस रेगुलेटरी है, ठीक है, आपका फेडरल रिजर्व बैंक, उसकी गाइडलाइंस यहाँ की जो इन आपका आईएफएससी के कुछ बेसिक नॉर्म्स हैं उनको आपको फॉलो करते हो, ठीक है। Minimum capital, net stable funding ratio and LCR can be maintained at parent bank level after taking approval from IFSCA. IFRS accounting standards will be followed, ठीक है। तो यहाँ पे जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं जैसे दुनिया भर के अंदर गैप और आईएफआरएस, ठीक है, ये चलते हैं। आईएफआरएस आपका जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है तो वही स्टैंडर्ड यहाँ पे फॉलो होंगे, ठीक है। गैप यूजुअली यूएस के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। Raising of global capital at competitive rate, this is again an advantages. Uh, convenient platform for onboarding corporate and retail clients, मतलब यहाँ पे रिटेल का पार्टिसिपेशन भी रहेगा फॉर द डाइवर्सिफिकेशन पर्पस और for liquidity purpose. Leverage growth in business volume and ecosystem at IFSC for domestic mobilization, inter bank business, efficient funding of balance sheet, etc. Lower manpower and um, other administrative cost like legal rent and others. Unified financial regulator, which is uh, like which has a target of ease of doing business, ठीक है, an opportunity to participate in international bullion exchange. So these are 10 core uh, uh, we can say areas जहाँ पे IBUs आपका डील करते हैं या उनके आपका जो भी बैंक है उनको IBUs ओपन करने के लिए कहीं ना कहीं ये प्लेटफॉर्म आपका मोटिवेट करता है, ठीक है। अब देखो क्या आता है, जैसे सपोज that uh, कोई भी बैंक अपना आईबीयू सेटअप करता है तो उस पेरेंट बैंक के संबंध में कुछ गाइडलाइंस आपके, ठीक है। सो ये गाइडलाइंस कौन-कौन सी हैं एक बार जल्दी से इनके ऊपर आपका नजर डाल देते हैं, ठीक है। तो क्या क्या गाइडलाइंस आपका, पहला, Indian and foreign bank intending to set up an IBU in IFSC are required to obtain license from IFSCA. तो पहले तो आपको लाइसेंस कौन देगा, आपका IFSCA देगा, ठीक है। And you have to take no objection certificate from your home regulator. In case of India it is RBI, ठीक है। तो और क्या क्या गाइडलाइंस है, maintain necessary regulatory capital subject to minimum 20 million US dollar at parent bank level, तो पहला रिक्वायरमेंट। दूसरा, obtain no objection certificate from home country regulator, ठीक है। तो अगर आप आईबीयू सेटअप करना चाहते हैं, first you have to Like you have to take permission from your home regulator. जैसे इंडियन आपका एसबीआई का एग्जांपल दिया, so they have to take permission from RBI and RBI will issue NOC to SBI, ठीक है। Letter of comfort from parent banks, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगेन, ठीक है। Regarding liquidity and resources support, RBI और home regulator will not provide any letter of comfort regarding liquidity and resources. Parent bank will issue this particular one, ठीक है। IBU are not required to maintain SLR and CRR, ठीक है, इन द इंडियन कॉन्टेक्स्ट। तो इनको जो स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो है या आपका जो कैश रिजर्व रेशियो है वो मेंटेन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। IBU are not required to, okay, IBU are required to maintain LCR and net stable funding ratio at IBU level, or it can be at bank level after taking approval from IFSCA, ठीक है। However, the same may be maintained at parent bank level with IFSCA permission, ठीक है, जो अक्सर बैंक करते हैं। Leverage ratio for IBU may be maintained at parent bank level and at the, uh, level of specified, uh, the home regulator, जो भी leverage ratios वहां पे हैं उनके हिसाब से, ठीक है। IBU are required to maintain a retail deposit reserve ratio of 3% of deposits raised from person outstanding at the end of preceding working day, ठीक है। तो यहाँ पे इनको CRR SLR maintain नहीं करना है, but they have to maintain one ratio that is called आपका retail deposit reserve ratio at the rate of 3%, ठीक है। जो भी पिछले दिन उनके आपका जो भी डिपॉजिट्स हैं उनका 3%, ठीक है, in the form of cash. Unless otherwise indicated by IFSCA, IBU must follow the, uh, prudential guidelines and instruction issued by their home regulator, ठीक है। तो ये आपका पॉइंट जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। If you are preparing for any competitive examination जहां पे आपके सिलेबस का पार्ट है IFSCA, like CAIIB आपका, जिसमें IFSC के नाम पे एक पूरा एक यूनिट है, तो this is, uh, these are the most important areas जिनको आपके बिल्कुल आपके फिंगर टिप्स पे ये होने चाहिए सारे, और इनको अच्छे से आपको याद रख लेना, ठीक है। इनके अलावा आपका जैसे ये आपका IFSC को सेटअप करने का एक और मोटिव, हमारा जो प्राइमरी मोटिव था कि इंडियन इकोनॉमी के अंदर ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट्स आपका आ सके, ठीक है। तो उसके लिए जो एफपीआई इन्वेस्टमेंट है उनके लिए कुछ स्पेशल गाइडलाइंस आपके हैं, कुछ रिलैक्सेशन उनको आपका प्रोवाइड किए गए, तो क्या क्या है उनको एक बार देखते हैं, ठीक है। So relaxation for FPI, foreign portfolio investors entities at Gift City. SEBI has permitted FPI registered in India to trade on exchange operating in Gift City, ठीक है। तो जो भी FPI registered है सेबी के साथ, they can trade on this particular platform, ठीक है। FPI are permitted to trade commodities derivative on IFSC exchange. Companies do not pay securities transaction tax और commodity transaction, uh, tax cost, ठीक है।
तो सीटीटी एंड एसटीटी आपका पे करने की जरूरत नहीं है कंपनीज के लिए, तो एक और एडवांटेजेस आपका हो गया, ठीक है। Monetary advantages direct. All exchange are open 24 into 7, uh, 24 hours a day, and FPI can trade without additional documents. Short term capital gain tax exempted for derivative, uh, trading, बहुत ही बड़ा बेनिफिट है, ठीक है। तो जैसे अगर आप एक नॉर्मल मार्केट के अंदर आपका डेरिवेटिव्स में ट्रेड करते हैं as a, as an FPI, so you have to pay 30% short term, uh, capital gain. तो वहाँ पे आपका थर्ट-, जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है वो कितना है, 30% का है। बट अगर आप, uh, आपका आईएफएससी के अंदर जो सेंटर है उसमें ट्रेड करते हैं, वहाँ से आपका कैपिटल गेन है तो आपको कैपिटल गेन पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो, ये एक ऐसा पॉइंटर है जो कहीं ना कहीं जितने भी एफ पी आईज हैं उनको इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पर ट्रेड करने के लिए मजबूर करता है, ठीक है। सो इसके अलावा आपका, uh, uh, allowing retail investor to, uh, trade to build liquidity. So retail investor, they can also, uh, trade in this particular, uh, platform या और IFSC के आपके जो exchanges हैं उनमें, जिससे कहीं ना कहीं आपका जो liquidity है वो आपका बनी रहे। So these are some set of guidelines toward the, um, FPI. Basically these are kind of relaxations to FPIs, so they can, we can have, we can attract more and more investment, ठीक है। तो दोस्तों ये आपका IFSC and IFSCA, A for authority, and IBU, IFSC banking unit, and facilities for, uh, your, uh, FPIs, ठीक है। सो क्या है IFSC, मोटिव क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, किन एरियाज में डील करता है और अदर्स, वो सारी चीजें जिनको हमने यहाँ पे डिस्कस किया, ठीक है। आई होप सबको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Still if you have queries about any areas, do mention into the comment section, I'll get back to you, okay? और इसके अलावा कोई और ऐसा छोटा सा टॉपिक जो आपको लगता है जिसके ऊपर सेशन होना चाहिए, so you can mention into the comment section. I'll definitely come up with a video based on that particular topic also, right? So this is it from my side. Thank you for watching this session. Bye bye, take care all, have a nice day. Thank you.